जो 34 जी दिसम्बर के मेने में सुर्य धनूरासी में गोचर करने जाए रहा है तो कब गोचर करेगा इससे किन रासियों को फायदा पहुचने वाला है या फिर किस्मत बदलने वाली है सुर्य धनूरासी में रहेंगे धनूरासी में गोचर करेंगे तो धनूरासी में जब जाते हैं तो खरमास लगता है खरमास जब लगता है तो सुर्य भगवान का वह समय यानि दीन बहुत छोटा होने लगता है और जब दीन छोटा होता है तो सुर्ज का कीरन प्रत्वी के लिए बहुत लावधायक होता है उस समय विसेश रूप से सुर्ज की क्रपा होती है तो इस बार जो है सुर्ज हगवान की क्रपा चार रासी के ऊपर विसेश रूप से पढ़ रही है इस खरमास के दर्म्यान में चार रासी वाले पर सुर्ज हग दूसरी है सिंह है इसके वाद तीसरी ब्रिस्चिक और कुमः रासी ये चे चार-राइसी पर सुर्जागवान के क्रपा होगी सुर्जागवान क्रपा करेंगे जदि आप बहुत बिमारी से ग्रस्त हैं तो प्रातहकाल आप सुर्ज को प्रणाम करें और धूप में सुर्ज के सामने आप बैठ करके ओम घणी सुर्ज आयनमा का जाप करें तो इससे तो सभी रासियों को फैदा मिलेगा ही विसेश रूप से ये चार रासि वाले जदी कुछ उपाय कर लें तो एक महिना के अंदर आपका आर्थिक सुधार होगा सारिक बिमारी से तरस्त है तो आपको बिमारी से निजात मिलेगा और घर में सुध सम्रद्धी धन संपदा का आपको भरपूर होगा जदी आप सुभा प्रातस नान करके सुर्ज के तरफ मुख करके आप घणी सुर्ज आयनमा मंत्र काजिदी आप जाप करते हैं तो हर तरह से आपको लाब ही लाब होगा एक महिना तक प्रातस नान करते हैं